नमस्कार, बैंकिंग समाचार को प्रस्तुती बैंकिंग बुलेटिन मा स्वागच्छ मभावना वस्ती समाचा चुरू करौं आजका प्रमूख समाचार बाटा मिटर ब्याजी पिरित किसान को समस्या समाधान गरना सरकार द्वारा पहल 350 मिटर ब्याजी लाइक कारवाई अर्थ तंत्र मा पुर्वाधार छेत्र को योगदान बड़ाउन भवतिक पुर्वाधार छेत्र मा लगानी बड़ाउन उपरने सरोकारवाला हरुको जोड राष्टिया जन गणाना 2008 तर को प्रतिवेदन सार्व जनिक आर्थिक किर्या कलाप मा करीब डेड करोड मानी सगलंगन नेपसे मा जन उत्थान सामुदाईक लगुवित्त को सेर मुल्य समायोजन रा कुमारी कैपिटल ले बिहिबार देखी कुमारी सुनों लोलागान योजन आई काई निस्कासन गर्यो अब समाचार बिस्तार मा मिटर ब्याजी बिरुद्धा अंदोलन्रत किसान को समस्या समाधान गर्न सरकार ले पहल थालेको छा पिडित किसान को समस्या समाधान गर्ना गिर्यमंत्रालय ले कानून बनाउनना का निम्ती मिस्च्योदा बनायर कानून मंत्रालय मां पठाई सकेको प्रधान मंत्रीर्दाहलPC प्रेश्जण्योजग सर्मा ले बतायी काछन। सरकार ले 350 मिटर ब्याजी लाई कारवाई गरी सकेको सा। भहुतिक पुर्भाधार छेत्रमा लगानी अपुग भायको सरोकार वालाले बतायका सान। अर्थतंत्रमा पुर्भाधार छेत्रको योगदान बढ़ावना येस छेत्रमा ठुलो लगानी अवस्चेक रहेको उनिहरूले अउले आयका सान। विवार कारवणुमा आयोजित् पुर्भाधार लगानी विशयक अंतरकिरिया कारेक्रम्मा उपप्रधान एवम भहुतिक पुर्भाधार तथा या तायात मंत्री नाराण काजी स्रेस्टरले विकासका लागी भहुतिक पुर्भाधार छेत्रमा परियाप्त लगानी आव भईको धारणा राखेका सन। सुक्रबार राष्टिय जनगणना दुजार अठात्तर को प्रतिवेदन सार्वजनिक गरिएको सा। सार्वजनिक गरिएको प्रतिवेदन अनुसार करीब 1.5 गरोड मानिस आर्थीक किर्याकलाब मा संगलगन रहेको पाईयेको सा। जनगणना को नतिजा अनुसार 10 पर सवा सो बंदा बड़ी उमेरका बेक्तिले गरेको आर्थीक काम लाई नेपाल इस्तरिया औव ध्योकिक छेत्र अनुसार बर्गिकरण गरी प्रस्तुद गरिएको सा। आर्थीक काम मा एक करोड उन्पचास लाख तीरियासी हजार तीन से दस संगलगन रहेकाशन। तीमधे सबय बंदा देरेई किर्शी बन्र माचा पालन छेत्र मा रहेकाशन। तेस्पची क्रमसा थोक एओम खुद्राब्यापार, मोटरगाडी तथा मोटरसाइकल मर्मत का कारियहरूमा संगलगन रहेकाशन। नेपाल स्टक एक्सजेंज नेफसेमा जण उथान सामुदाईक लगुबित्त बीत्य सस्था लिमिटेट को स्येर मոल्य शमायोजन भायको ठाश नेफसेले लगुबित्त को स्येर मोल्य समायोजन गर धयी. प्रतिकीत्ता सियर 49ー Rudnट्यूपैसा कायम गरिको ठाश यह सगीको अंतिम कारोबार मुल्य अनुसार प्रतिकित्ता 1090 रुपया थियो अब समायोजित मुल्य अनुसार नै यो लगुबित्त का सेयर कारोबार मा आउनी सा साधारण सबा तथा लाभांग सबितरण प्रयोजनार्थ लगुवित्तले बुक्लोज गरे संगई नेपसेले सेयर मुल्य समायोजन गरी नया मुल्य निर्धारण करीको हो कुमारी कैपिटल लिमिटेड ले बिहिबार देखी कुमारी सुनवलो लगानी योजना को इकाई निस्कासन तथा विक्री खुल्ला गरेको सा उक्त योजना ले प्रती इकाई 10 रुपया अंकित मुल्य का 10 करोड इकाई निस्कासन गरेको हो दितोपत्र निस्कासन तथा बिक्री प्रभंदक कुमारी कैपिटल लिमीटेट का अनुसार हाल 50 करोड रुपयां बराबर को 5 करोड इकाई सार्वजनिक निस्कासन मारफत बिक्री गरीनेश भने बांकी रहेको 5 करोड इकाई सामोहिक लगानी कोस नियमावलीको ब्योस्थाब मोजीम योजनाको इकाई योजना ब्योस्थापकले तोकेको बितरक मार्फत निरंतर खरीद विक्री गरीनी छा साथै योजनाले 1 करोड पचास लाख इकाई कोस प्रवर्दक कुमारी बैंक लिमिटेट का लागी छुट्ट्याएको छा सर्वसाधानन लगानी करताले भने बांकी 3 करोड पचास लाख इकाई का लागी आवेदन दिन शक्नेशन निसकासन बन्द छिटोमा च्रई तेर गते हुने शभने सो अवधी सम्ममा पुण आवेदन न परेमा निसकासन अवधी च्रई त्याइस गते सम्बल लंबिनेशन लगानी करताले निउनतम सय इकाई का लागी आवेदन दिनो पर्नेश भने अतिकतम पचास लाख इकाई का लागी आवेदन दिनो सक्नेशन हवस्ता आजका लागी बैंकिंग बुलेटी ने तिने बोली फेडी बित्तिय छेत्र का ताज आपडेट लिए रावनेशों नमस्कार